प्रीव विद्यार्तियों अब तक हमने पड़ा वीमायोग्य हित्त का सिद्दान चूंकि ये प्रेश्ण एक विस्तरत प्रेश्ण के रूप में 16 नमबर तक का भी पूछा जाता है इसलिए हम इसका इत्ता डेटेल डिस्कसन कर रहे हैं हमने अब तक देखा कि वीमायोग्य ह हित्त से आशे क्या है वीमायोग्य हित्त कब सो मिश्चित किया जाता है अलग-अलग प्रकार के वीमायों में वीमायोग्य हित्त कि उत्पत्ति के आधार क्या होते हैं ये सब हमने देखा अब हम लेंगे वीमायोग्य हित्त के सिद्दान्त का महत अर्थार्थ ये सिद्द सब्सक्राइब कर दो कि सिद्दान्त नहीं होता तो क्या हानी हो सकती थी इस चीज़ को हम अभी देखेंगे विमयोगी हिद के सिद्दान्त का जो पहला मैत्व है वह है यह बीमा के मूल थे अत्वा उद्देश्य को सरक्षित करता है देखिए अब कोई भी सिद्दान्द जो बीमा के वैदानिक सिद्दान्द बनाए गए है, मुल तो उनका उत्तेश्य यही है कि बीमा के भाव से ही कराया जाना चाहिए, बीमा का अन्यता कोई भी उप्योर नहीं हो पाना चाहिए, जैसे कि बीमा का मुल यह है कि बीमा राहत के लिए है आर्थिक राहत के लिए न की लाब के लिए अर्थार्थ यदि किसी व्यक्ति ने बीमा कराया है और किसी आकस्मिक गटना के गटित होने से अनिश्चिक गटना के गटित होने से उसे हानी होती है तो उस हानी की पूर्टी का तो उसे अधिकार है लेकिन वह बीमा क करा कर लाब वर्जित करना चाहे या किसी तरह से करना कर सकता है या कर रहा है तो यह सर्वता वर्जित्त है और कोई व्यक्ति ऐसा न कर पाये कि लाब के लिए बीमा का प्रियोख कर ले। एसी उत्येश में रखते वे वीमा योग्य इसे हिद के सिद्दान्त को प्रतिबादित किया गया और इसे वैदनिक सिद्दान्त का स्वरुप दिया गया आप देखिए यदी भीमायोगी हिद का सिद्दान्त नहीं होता तो कोई भी व्यप्ति किसी के भी जीवन का और किसी की भी संपत्ति का भीमा करवाकर उसकी क्षत दुकान आपकी नहीं है और उस दुकान के पास आपको पता है ट्रांसफॉर्मर लगावा है विजली का आप यह जानते हैं कि उस ट्रांसफॉर्मर में बार बार स्पार्किंग होती है और वो कभी भी आग लग सकती है और अगर ऐसा होता है तो उस दुकान में भी आग लगे से एक निश्चित रासी जो आप आगलन करते हैं तक का नुकसान हो सकता है वो दुकान आपकी नहीं है उसमें रखावा माल भी आपका नहीं है लेकिन अगर आपको इजाज़त देती जाए कि आप उसका भीमा करा सकते हैं तो मान लेजिए 1000 रुपे दे कर कोई एक लाख रुपे का भीमा उस दुकान और उसमें रखे माल का करा लेता है और भीमा अवदी के तोरह उसमें आग से एक लाख तक किक्षति हो जाती है उस व्यक्ति को जो 1000 के बदले एक लाख मिले ये वैसे ही मिले जैसे जुवा में दाव लगाने से मिलते हैं क्योंकि ना त रखे माल को नश्ट होने से उसको कोई नुकसान हुआ अथा ऐसा नहीं हो पाए इसी वज़े से बीमा योग्य हित के सिद्दान का प्रतिबादन किया गया और इसे एक वैदानिक सिद्दान बनाया गया अब केवल हो ही व्यक्ति अपनी संपत्ति का जैसे उस दुकान का ही निकटतम चती उसी व्यक्ति की होगी अन्य किसी की नहीं दूसरा इसका मैत्त है कि यह सिद्दान बीमा की वैदता और समाजिक उपादेता का अधर है देखिए बीमा अगर है तो बीमा के कारण हैं कई व्यवसाई आम व्यक्ति जो की बीमा कराते हैं अपनी संपत्यों का वे जीवन और संपत्यों की ख्षती की दसाम में जो आर्थिक आघात उनको लगता है उसे सहिंग कर पाते हैं इसी कारण से इसकी समाजिक उपादेता बढ़ गई है क्योंकि यह समाजिक इस्तिर्था प्रदान करता है और बीमा से समाजिक स्तिर्था के साथ साथ समाजिक दाइतों के उत्तर दाइतों के पूर्ती में भी साहता मिलती है और चुंकि इस कल्यान कारियोत देशी की ये पूर्ती करता है बविश्य के प्रती बविश्य के लिए जो अनिश्चिता हैं जीवन के अनिश्चिता माल और संपती के सरक्षन के अनिश्चिता इनके विरुद व्यक्ति प्रावदान बीमा के माद्यम से कर सकता है इससे एक और तो बीमा कमने इस व्यवसाय से लावर्जित करके कईयों को रोजगार दे कर कमाती है और दूसरी और बीमे अपने आपको सुरक्षित करके आनिश्चताओं के विरुद प्रावदान करके अपने आपको सुर को से माना गया और बीमा को वयद प्रीया माना गया बलकि बीमा कराने के लिए राज की स्तर पर सरकारी स्तर पर पर भी प्रोष् внешsin दिया जाता है जैसे आप देखते हैं ये बीमा करवाने पर करव में भी छूट दी जाती है, ये बीमा का उपादेता के कारण ही संबव हो पाया है, फिर तीसरा इसका जो महत्व है वह है बीमा ख्षतिपूर्थी का आदार है, बीमा ख्षतिपूर्थी का आदार क्यों है इसका कारण है, क्योंकि बीमा योगे देखिए मान लीजे आपने अगनी या समुद्वी बीमा ये च्छति-पूर्थी बीमा कहलाते हैं क्योंकि व्यक्ति कितनी राशी का बीमा कराता है वह उसका अधिक्तम च्छति-पूर्थी करवाने का अधिकार है लेकिन च्छति की दसामें उसे वह संपूर्ण राशी दी जाएगी ऐसा कतापी नहीं है उसे वही राशी दी जाएगी बीमा राशी के अधिक्तम सीमा में जिसका की उसको वास्ता में नुक्सान हुआ है जिसकी की उसे वास्ता में च्छति हुई च्छति के समय ये देखा जाता है कि बीमित दिशह वस्तू जो थी उसमें च्छति क समय बीमित का कितना बीमायोग यहित निहित था और निहित था भी अथवा नहीं जितने राशी का बीमायोग यहित उस वस्तु में बीमित का निहित था केवल उसी की ख्षती पूर्टी उसे दी जाएगी अन्यता नहीं दी जाएगी क्योंकि अगर उसे अधिक राशी की पत्यासित लाव होगा. अब इसे भी हम उदारण के लिए समझें. मौन लीजिए एक व्यक्ति ने अपने गोदाम में रखे पांच लाग के माल का बीमा कराया है. अगनी बीमा. बीमा अवदी में आग लग जाती है. बीमा उसने पांच लाग का बीमा कराया है. दो महीने बा माल की डिलिवरी आठ दस दिन में वाहन के व्यवस्ता करकर लेने के लिए कहा और तक तक यह माल बेचने वाले के गोडाउन में क्रेटा के बिहाफ पर रखा है अब माल लेजिए क्रेटा इस माल को ले जाता है उससे पहले-पहले गोडाउन में आग लग गई अब माल यद्यपी पांच लाग का पूरा जल गया लेकिन इसमें बीमित का बीमायोग्यहित कितना था केवाई धाई लाग का क्योंकि धाई लाग का बीमायोग्यहित इसमें उस क्रेता का था जिसने की माल क्रेय कर लिया था लेकिन अभी तक गोड़ाउं से उठाया नहीं था तो भीमा योग यहेद व्यक्ति की वास्तिक शतिपूर्टी का भी आदार है ताकि कोई भी व्यक्ति अंजाने में भी सही भीमा से लाब अरजित ना कर सके फिर अगला जो इसका मैत्व है वह है भीमा अनुबन को यह किया जमाईश का माध्यम बना सकते कि अब कल्पना कीजिए अगर भीमा योग के teen का सिद्धान्त नहीं होता तो एक व्यवसाइक आउसर के व्यक्ति होग करते रहते हैं वह ऐसे लोगों को भी व्यवसाइक आउसर मानते जो मरना सन अवस्था में हैं लेकिन यह केवल आप उस व्यक्ति को जो की व्योसाइक अफसर के रूप में देख रहा है उसे ही पता है से फॉर एक व्यक्ति को कैंसर है उस व्यक्ति को ये बात गोपने रूप से पता चली कि अन्य व्यक्ति को कैंसर है से फोर एक्जामपल B को कैंसर है और A इस बात को जानता है यद भी A B का कुछ भी नहीं लगता अब A को ये पता है कि यद इक तम 6 महीने साल बर में इस दुन्या से कूछ कर जाएगा A B का 1 करोड रुपे का जीवन भीमा करा लेता है और प्रीमियम बढ़ देता है अब एक साल बात B की डेत हो जाती है और A को एक करोड रुपे अगर मिल जाता है तो ये कदा भी उचित नहीं है क्योंकि B के मरने से A की क्याक्षती होई ना तो A B परास्रित था ना उसकी कमाई उसके बविश्य का आदार दी अता यह प्रत्यासित लाप हो जाता है अगर बीमा योग की इतका सिद्धान नहीं होता तो लोग बीमा को जुवे की तरह से दाव लगाने का आदार बना लेकर किसी के भी जीवन पर और किसी की भी संपती पर वे दाव लगा सकते थे और किसी भी संपतिका भीमा और जीवन का भीमा कराकर अप्रत्यासित लाव बाग्याजमाई इसके आदार पर कमा सकते थे, लेकिन यह इसे जुवे से प्रतक करता है, इसी तरह से जुवे के बाती, भीमा में दौनों पक्षों को जुवे में तो जबकि एक पक्ष हाड़ता ह एक पक्ष जीता है, यानि एक को अप्रत्यासित थानी होती है और एक को अप्रत्यासित लाब, जबकि बीमा में दोनों पक्षों का कल्यान होता है और दोनों लाब कारिजिस्ति में होता है, एक को व्यवसाइक लाब होता है और दूसरे को आर्थिक कल्यान और आर्थिक राह तो इस प्रकार से वीमा अनुबंद को वीमयोग्यत का सिद्धान जुए से प्रथक करता है क्योंकि जुए में कोई भी व्यक्ति किसी भी चीज पर दाव लगा सकता है छेकिन वीमा में एक व्यक्ति केवल उसी संपत्ती अर्था जीवन का वीमा करा सकता है जिसमें कि उसका जीवन और संपत्य के शुरक्षा के परवर्ति को प्रोज़ दाने जब कोई व्यक्ति बीमा कराता है तो बीमा करता उसके समख्ष कुछ शर्टें रखता है उन सर्टों के अधिये नहीं बीमा किया जाता है जैसे कि यदि आप संपत्य का बीमा करा रहे हैं अगनी बीमा तो बीमा करता के अनुसार आपको निर्दारित संच्या में, निर्दारित दूरी पर अगनी शमन यंत्रों को इस्थापित करना पड़ेगा, आपको पानी की व्योस्ता करनी पड़ेगी, आपको आपात का लिन आग बुजाने के प्रबंद करने पड़ेगे, आपको construction अगर बीम कमनी में specify किया है, आपको दो sitting arrangement अगर आप office है और sitting arrangement कर रहे हैं, तो दो कुर्सी के बीच में, या तो जनों के बैटने के वैस्ता के बीच में उतने दूरी रखने पड़ेगी, जितना के बीमा कमनी ने आपको इंगित किया है, आपको संपती में उतना जगे खाली छोड़ पड़ेगी जितना की बीमा कमनी ने आपसे कहा है, और ये बीमा कमनी ऐसा इसलिए कहती है, ताकि आग से आपकी जोखें कम से कम हो सके, इससे न केवल आपको फायदा है कि अग्मी लगने की संभावना नियूंता मुझाएगी, बलकि बीमा कमनी कोई फायदा है कि इन केस आग लगी जाती है तो उसका भी दाइत्व नियूंता मोगा क्योंकि ख्षती इतनी व्यापक नहीं हो कि जितनी की अन्यता इन प्रावदानों के न रहने से होती इसी प्रकार से आप जीवन भीमा या हेल्थ भीमा कराते हैं तो एक कंदिशन होती है कि प्रतिक वैकल्पिक वर्ष में या कई हेल्थ इंशुररंस प्लान्स में ये भी होता है कि प्रतिवर्ष आपका कंप्लीट हेल्थ चेक अप कराया जाएगा आप जो premium दे रहे हैं उसमें उसका व्याय शामिल है तो आपके लिए एक तरह से बीमा कराने के बाद प्रतिवर्स वह निशुलक है तो आप इस कारण से उस health check-up को करा लेते हैं जिससे कि आपको समय रहते यदि कोई बीमारी इत्यादी आपके है तो आपको उसका पता चल ज देते हैं अन्य था कोई भी व्यक्ति स्वेच्छा से संपूर्ण स्वास्ति परिक्षण प्रतिवर्स या वैकल्पिवर्स में नहीं कराता फिर है अन्यों के संपत्तियंग जीवन को खत्रा नहीं क्योंकि इनका बीमा से इनका बीमा कोई भी तीसरा व्यक्ति नहीं करा सकत बिमयोगी हित के सिद्धान के कारण कोई भी व्यक्ति किसी की भी संपत्ति और जीवन का बिमा नहीं करा सकता अगर ऐसी इजाजत होती तो जो व्यक्ति अन्योग की संपत्ति और जीवन का बिमा कराता है उसका इस चीज में हित होता कि वो जीवन और संपतियां नश्ट हो उ अगर यह स्वतही नश्ट नहीं होती हैं तो हो सकता है जो मानविय जोखिम हैं कि वो व्यक्ति इस बात का प्रेतने करता है अर्थार्थ भीमेद के यह संपत्तियों और व्यक्ति के जीवन को वो स्वयम समाप्त कर दे ताकि उसको भीमा का लाफ मिल सके चूंकि के सिद्दान के कारण समाप्त हो गया अब हम देखते हैं कि क्या इस सिद्दान की कोई सीमाएं हैं ऐसा प्रतीत तो नहीं होता कि वीमायोगेद का इतना बड़या सिद्दान होते वे इसकी कोई सीमाएं हो सकती हैं लेकिन फिर भी वीमायोगेद की प्रथम सीमा तो यह है क ये केवल आर्थिक हित को महत्व देता है भीमायों के हित का आश है आप जैसा कि जानते हैं एक व्यक्ति का किसी संपत्ति अत्वा जीवन में आर्थिक हित है अर्थार्थ उस संपत्ति अत्वा जीवन के रहने से उसका आर्थिक कल्यान सुनिश्चित होगा और उसके समाप पुजाने से उसका आर्थिक लियान होगा लेकिन आर्थिक हित के साथ साथ व्यक्ति के जीवन और संपतियों में अन्य तरह की भी हित होते हैं जैसे दारमेकेत, आध्यात्मेकेत, भावनात्माखेत, सम्वेगात्माखेत, आदी इन हितों की उपेख्शा की जाती है बीमायोग्य हित के सिद्धानत में दूसरा इसकी सीमा अगर हम डिसकस करना चाहें तो यह है कि बीमायोग्य हित का सिद्धानत माता-पिता का संतान के जीवन में और संतान का माता-पिता के जीवन में बिमायोगेद नहीं मानता। जबकि वस्तुता हम यह देखते हैं कि बुड़ापे में माबाप के जब आये का कोई साधन नहीं रहता, तो वो निश्चे ही संतान पर आसरित हो जाते हैं और संतान भी जब तक रोजगार नहीं मिल जाता, माता-पिता के उपर आसरित रहती हैं, तो अगर समिक रूप से माता-पिता में से किसी का जीवन नश्ट हो जाए, जिस पर कि वो आस्रित हैं, तो संतान का आर्थिक अकल्यान होगा, और व्रदावस्ताम में, जबकि माता-पिता संतान पर आस्रित हैं, अगर संतान को कुछ हो जाए, तो माता-पिता का आर्थिक अकल्यान होगा, लेकिन विमायोगे हित इस बात को सिकार नहीं करता, यदि भ प्योग की संभावना रहती है कई ऐसे आप रादे करत्य देखे गए हैं जिसमें की पती पत्नी में जब पती का चूपी पत्नी के में बीमायोग एत होता है अता पत्नी का बड़ी राशी का बीमा कराकर स्वयम पती नहीं उसकी हत्याहिस ले करवा दी ताकि उसको बीमा का पैसा मिल सके तो यह जो मानव जनिक जोखिम हैं इनके संभावना बनी रहती है बीमायोग के हित के सिद्दान के कारण लेकिन अपव